हाय फ्रेंड्स, आज मैं एक एंटीकोएगुलेंट इंजेक्शन का रिव्यू करने जा रहा हूँ। खून में थक्का बनने की प्रवृत्ति को रोकने के लिए और स्ट्रोक जैसे गंभीर खतरों को कम करने के लिए इस मेडिसिन को लेने की एडवाइस की जाती है। Astraparin 60 milligram injection brand name से यह मार्केट में उपलब्ध होता है। एस्ट्रानोवा बायोटेक लिमिटेड के द्वारा इसका प्रोडक्शन किया जाता है। कीमत की अगर बात करें तो 0.6 ml का एक प्रीफिल्ड सिरिंज मार्केट में 599 रुपीज़ का उपलब्ध होता है। फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाले सारे वीडियोस के नोटिफिकेशंस आप तक आ जाएं और आप मेरा कोई भी वीडियो को मिस ना करें। अगर आपने इस प्रोडक्ट को इस्तेमाल किया है तो आपके क्या-क्या एक्सपीरियंसेस रहे हैं कमेंट सेक्शन पर लिखकर मुझे ज़रूर बताएं। आइए फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले देखते हैं इसके कंपोजिशन के बारे में। तो फ्रेंड्स, इस इंजेक्शन में Enoxaparin 60 मिलीग्राम की मात्रा में उपलब्ध होता है। अब देखते हैं फ्रेंड्स इस इंजेक्शन के कुछ वैकल्पिक ब्रांड्स के बारे में। तो फ्रेंड्स, इसमें लोकाप्रिन 60 इंजेक्शन जिसे इंटास फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है, नॉक्सप्रिन 60 mg injection जिसे अजंता फार्मा लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है, नियोपेरिन NX 60 mg injection जिसे VNV life sciences के द्वारा बनाया जाता है, इनॉक्सेल 60 इंजेक्शन जिसे सिलोन लेबोरेटरीज लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है और लो कैप 60 mg injection जिसे Samarth life sciences private limited के द्वारा बनाया जाता है। फ्रेंड्स, मार्केट में मिलने वाले सेम कंपोजिशन के साथ उपलब्ध ये कुछ ऐसे डिफरेंट ब्रांड हैं जो आप इस मेडिसिन या इंजेक्शन के न मिलने की स्थिति पर परचेज कर सकते हैं। आपको इफेक्ट सेम मिलेगा क्योंकि इनके अंदर का साल्ट या मॉलिक्यूल सेम होता है। अब देखते हैं फ्रेंड्स इस इंजेक्शन के प्रमुख इस्तेमाल के बारे में। तो जैसे मैंने आपको पहले ही बताया, यह एंटी जो क्लॉट फैक्टर होता है उस पर डिपेंड करता है और आपके शरीर में जो रक्त का प्रवाह होता है उसका थक्का नहीं बनने देता है, ब्लड क्लॉट के बनने से रोकता है। और इस प्रकार अगर आपके शरीर में कहीं पर भी ब्लड के क्लॉट बनने की टेंडेंसी है तो उसके पैर में जमा होने से, लंग्स में जमा होने से या ब्रेन में जमा होने से या हार्ट में जमा होने से रोकता है और ब्लॉकेज की संभावना या स्ट्रोक की संभावना को ख़त्म करता है। अब देखते हैं इसके कुछ प्रमुख साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो फ्रेंड्स, साइड इफ़ेक्ट के रूप में इसमें ब्लीडिंग का होना, सिर दर्द का होना, ब्लड में प्लेटलेट्स की मात्रा का बढ़ जाना, लीवर में एंजाइम्स का बढ़ जाना, ये इतने इसके साइड इफ़ेक्ट के रूप में देखे गए हैं। बाकी कुछ अनकॉमन साइड इफ़ेक्ट भी हो सकते हैं। अब देखते हैं फ्रेंड्स इस इंजेक्शन का इस्तेमाल कैसे करें। तो फ्रेंड्स, सेल्फ मेडिकेशन तो पहले आपको नहीं करना है, यह आपके लिए हार्मफुल हो सकता है। अगर इंजेक्शन आपके लिए रिकमेंडेड है तो यह डॉक्टर या नर्स आपको यह इंजेक्शन प्रोवाइड करेगा। कृपया इस मेडिसिन को आपको स्वयं इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। अब इन, इस इंजेक्शन के एक्टिविटी को देखते हैं कि यह काम कैसे करता है। तो फ्रेंड्स, यह एक एंटीकोएगुलेंट है और जो रक्त के जो कुछ थक्के होते हैं यानी जो बाइंडिंग प्रोटीन होती है उसकी निष्क्रिय करता है और रक्त का थक्का बनने से रोकथाम करता है, जिसके कारण जो ब्लड वेसल्स होती है, आर्टरी या वेंस जो होती है, उसमें ब्लॉकेज की रोकथाम करता है और आपको किसी प्रकार के ब्लॉकेज या स्ट्रोक की संभावना को ख़त्म करता है।
अब देखते हैं फ्रेंड्स इस मेडिसिन से जुड़ी कुछ अन्य जानकारी के बारे में। तो फ्रेंड्स, आपके शरीर में थक्का बनने से रोकने के लिए और उसके इलाज के लिए इस इंजेक्शन को लेने की एडवाइस की जाती है। यह इंजेक्शन जब आप लेते हैं तो स्वाभाविक सी बात है, यह ब्लड को तनु करता है यानी पतला करता है, जिसके कारण रक्तस्राव का जो खतरा होता है बढ़ जाता है। अतः अगर आप इस इंजेक्शन को ले रहे हैं या इस प्रकार के मॉलिक्यूल का कोई भी मेडिसिन अगर आप इस्तेमाल कर रहे हैं तो उस समय आपको ध्यान रखना चाहिए कि किसी भी प्रकार का इंजुरी आपको ना होने पाए। सेविंग करते समय या धारदार वस्तुओं का इस्तेमाल करते समय, हाथ या पैरों के नाखून काटते समय आपको सावधानी रखना चाहिए और किसी भी प्रकार की इंजुरी से आपको बचना चाहिए। अगर इसके साथ कोई अन्य प्रकार की ब्लड थिनर मेडिसिन आप ले रहे हैं, जैसे एस्प्रिन या एन एस ए आई डी वगैरह मेडिसिन अगर आप ले रहे हैं तो आपको अपने डॉक्टर से इस बारे में पहले परामर्श अवश्य करना चाहिए। अब अगर किसी प्रकार के डिसऑर्डर्स आपको डेवलप हो रहे हैं, किसी प्रकार की ब्लीडिंग टेंडेंसी हो रही है, गम से ब्लड निकल रहा है, यानी मसूड़े से खून आ रहा है, नाक से खून आ रहा है, कोई अगर शरीर में आपके घाव है और वो पंद्रह मिनट से अधिक उसमें से ब्लीडिंग हो रही है, रुक नहीं रही है ब्लीडिंग, किसी प्रकार के और कोई कॉम्प्लिकेशंस हो रहे हैं, तो आपको इस बारे में डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए। अगर आपको उल्टी होती है और उसमें किसी प्रकार का ब्लड आता है, मल के साथ ब्लड आता है या पेशाब के साथ भी अगर ब्लड आता है तो भी आपको अपने डॉक्टर से इस बारे में परामर्श अवश्य करना चाहिए। आपको अपने डॉक्टर से बात किए बिना अचानक से दवाई लेना बंद नहीं करना चाहिए, क्योंकि यह आपके लिए हानिकारक हो सकता है। अब अगर इसकी कोई डोज आप मिस कर दिए हैं तो आपको क्या करना चाहिए? तो फ्रेंड्स, आपको अपने डॉक्टर से परामर्श करें। हो सकता है इंजेक्शन को रिपीट करना पड़ जाए, हो सकता है इंजेक्शन को समय पर देना पड़ जाए, आपकी कंडीशन पर यह पूर्ण रूप से डिपेंड करेगा। अब इसके कुछ सेफ्टी फीचर्स की बात करते हैं फ्रेंड्स। अल्कोहल के साथ इस मेडिसिन के इंटरेक्शन का कोई स्पेसिफिक अभी डाटा अवेलेबल नहीं है, परंतु फिर भी अल्कोहल अगर आप ले रहे हैं तो इस मेडिसिन को इस्तेमाल उस उस दौरान ना करें या मेडिसिन लेने के दौरान आपको अल्कोहल का सेवन नहीं करना चाहिए। गर्भावस्था और स्तनपान के जो ड्यूरेशन होता है उसमें आपको डॉक्टर से परामर्श करने के पश्चात ही मेडिसिन का इस्तेमाल करना चाहिए। ड्राइविंग मोड की अगर मैं बात करूँ तो यह मेडिसिन सेफ़ है, ब्रेन की जो क्षमता होती है, आपका मेंटल कंसंट्रेशन इससे प्रभावित नहीं होता है और आप ड्राइविंग कर सकते हैं। किडनी रोग और लीवर रोग से जुड़ी किसी भी प्रकार की समस्या का अगर आप सामना कर रहे हैं तो यह बेहतर होगा कि आप अपने डॉक्टर से उचित परामर्श करें, उसके पश्चात ही मेडिसिन का सेवन करें। तो फ्रेंड्स, ये थी एक छोटी सी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से मैंने आपको दी है। मैं उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। सिर्फ वीडियो के आधार पर मेडिसिन का सेवन आपको नहीं करना चाहिए, यह हानिकारक हो सकता है। आप अपने डॉक्टर से मिलें, उचित परामर्श करें, मेडिकेशन उसी के बाद आपको करना चाहिए। इस वीडियो में बस इतना ही। किसी अन्य अच्छे इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ आपसे फिर मुलाकात करता हूँ। तब तक के लिए गुड बाय, आपका दिन शुभ हो, जय हिंद।